हम जीवन में सुखी कैसे रहेंगे? इसी के संदर्भ में संत तुकाराम जी की एक कथा आपको सुनाते हैं। तो मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए ताकि जब मैं कोई धार्मिक वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। एक बार संत तुकाराम अपने आश्रम में बैठे हुए थे, तभी उनका एक शिष्य जो बहुत क्रोधी स्वभाव का था उनके नजदीक आया और बोला, गुरुजी, आप कैसे अपना व्यवहार इतना मधुर बनाए रहते हैं? ना आप किसी पे क्रोध करते हैं और ना ही किसी को कुछ भला बुरा कहते हैं। कृपया अपने इस अच्छे व्यवहार का रहस्य बताइए। तुकाराम जी बोले, मुझे अपने रहस्य के बारे में तो नहीं पता, पर मैं तुम्हारा रहस्य जानता हूं। तो शिष्य ने कहा कि वह क्या है गुरुजी? बड़ी आश्चर्य से शिष्य ने पूछा। तो गुरुजी ने कहा कि तुम अगले एक हफ्ते में मरने वाले हो। संत तुकाराम दुखी होते हुए बोले। कोई और कहता तो ये बात शिष्य जो था मजाक में टाल सकता था, पर स्वयं संत तुकाराम के मुख से निकली बात को कोई कैसे काट सकता था। शिष्य उदास हो गया और गुरु का आशीर्वाद लेकर वहां से चला गया। उस समय से शिष्य का स्वभाव बिल्कुल ही बदल गया। वह हर किसी से प्रेम से मिलता और कभी किसी पे क्रोध न करता। अपना ज्यादातर समय ध्यान और पूजा पाठ में लगाता। वह उनके पास भी जाता था जिससे उसने कभी गलत व्यवहार किया था और उनसे माफी मांगता। देखते देखते संत की भविष्यवाणी को एक हफ्ते पूरे होने को आए। तो शिष्य ने सोचा कि चलो आखिरी एक बार गुरुजी के दर्शन करके उनके आशीर्वाद ले लेते हैं। और वह शिष्य तुकाराम जी के पास पहुंचा और बोला, गुरुजी, मेरा समय तो अब पूरा होने वाला है, कृपया आप मुझे आशीर्वाद दीजिए। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है पुत्र। अच्छा ये बताओ कि पिछले सात दिन कैसे बीते? क्या तुम पहले ही की तरह लोगों से नाराज हुए, उन्हें अपशब्द कहे? संत तुकाराम ने प्रश्न किया। नहीं नहीं गुरुजी, बिल्कुल नहीं। मेरे पास जीने के लिए सिर्फ सात दिन थे। मैं इसे बेकार की बातों में कैसे गवा सकता था? मैं तो सबसे प्रेम से मिला और जिन लोगों का कभी दिल दुखाया था उनसे क्षमा भी मांगी। शिष्य तत्परता से बोला। संत तुकाराम मुस्कुराए और बोले, बस यही तो मेरे अच्छे व्यवहार का रहस्य है। मैं जानता हूं कि मैं कभी भी मर सकता हूँ, इसलिए मैं हर किसी से प्रेम पूर्ण व्यवहार करता हूँ और यही मेरे अच्छे व्यवहार का रहस्य है। शिष्य समझ गया कि संत तुकाराम ने उसे जीवन का यह पाठ पढ़ाने के लिए ही मृत्यु का भय दिखाया था। वास्तव में हमारे पास भी सात दिन ही बचे हैं, रवि, सोम, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र और शनि। आठवां दिन तो बना ही नहीं है। तो बोलिए जय जय सियाराम, जय सियाराम।